हे गाइस, मैं हूं आपका दोस्त और होस्ट और आज मैं रोस्ट करूंगा शंकर की टू पॉइंट ओ को।
By my side, I'm about to shoot 'em down. Bow down like no man. I bow down like no fam. I stand tall alone, I stand. I cow down like no man.
सो, आज मैं देख के आया हूं शंकर की टू पॉइंट ओ, जो है Rajnikanth और Akshay Kumar स्टारर, जो लोग कह रहे हैं ब्लॉकबस्टर है, बट मैं क्या कह रहा हूं आपको एंड में पता चलेगा। तो स्टार्ट करते हैं प्लॉट से। इस मूवी का प्लॉट कुछ ज्यादा अलग नहीं है। इस मूवी में रिवेंज है। तो यहाँ पे रिवेंज लिया जा रहा है ना ही माँ का, ना ही बाप का, ना ही माशुका का, ना ही अपने सास का, ना ससुराल का। यहाँ बदला लिया जा रहा है पंछियों का, जो हमारे ज़्यादा सेलफोन के इस्तेमाल करने की वजह से मर रहे हैं। अब इंटरवल तक हमें पता नहीं चलता है कि यहाँ पे एक जो पंछी है वो उड़ उड़ के आ रहा है और लोगों को क्यों मार रहा है। अभी मूवी स्टार्ट होती है जहाँ हमें एक बूढ़ा आदमी जो Akshay Kumar है वो एक सेलफोन टावर की तरफ चल रहा होता है। वहां जाते जाते वो अपने आप को सेलफोन टावर से टांग कर फांसी देकर मर जाता है। इसके बाद आप Akshay Kumar को इंटरवल तक नहीं देखते हो। इसके बाद हमें इंट्रोडक्शन दिया जाता है नीला का, जो एक ह्यूमनॉइड रोबोट है। वो है डॉक्टर वसीकरण ए के ए Rajnikanth की असिस्टेंट। सो कुछ देर मूवी चलते चलते अचानक से लोगों के हाथ से सेलफोन उड़ जाता है <laughs> और इसे इन्वेस्टिगेट करने के लिए डॉक्टर वसीकरण को बुलाया जाता है। और जब अचानक से एक जायंट ईगल, अबे पेंगुइन है, ईगल बोला था, जब लोगों पे हमला करना शुरू करता है, डॉक्टर वसीकरण के पास कोई और ऑप्शन होता नहीं है, तो उसे चिट्ठी को वापस लाना पड़ता है। बट चिट्ठी की वापसी में इतना कुछ इंपैक्ट नहीं होता है। सो इंटरवल के थोड़े टाइम पहले ही वसीकरण के पास एक सेलफोन होता है जिसके थ्रू वो इस ईगल को लाइक ट्रैक करने की कोशिश करता है। तो उसे वो ईगल मिल जाती है। ओके, वहाँ चिट्ठी और ये बहुत कोशिश करते हैं कि उस ईगल को कंट्रोल में लाए, बट वो ईगल अचानक से एक अंडा देती है जिस अंडे में से Akshay Kumar निकलते हैं। यस गाइस, फॉर रियल, वो अंडे में से Akshay Kumar निकलता है और वहीं इंटरवल हो जाता है। नाउ जो मच अवेटेड फ्लैशबैक की जरूरत थी इस मूवी को एक फर्स्ट हाफ में, मेरे हिसाब से वो आता है सेकेंड हाफ में, जहां हमें पता चलता है कि Akshay Kumar बहुत ही बड़ा बर्ड लवर है, बर्ड वॉचर है, I am sorry <laughs> एक बर्ड एंथुजियास्ट है जो एक ऑन्थोलॉजिस्ट प्रोफेसर भी है। उसे पंछियों से बेहद प्यार होता है, बट उसे पता चलता है कि हमारे सेलफोन की ज़्यादा इस्तेमाल करने की वजह से पंछी मर रहे हैं। यहाँ एक बूढ़ा प्रोफेसर लोगों से फरियाद करता है कि प्लीज़ आपका सेलफोन कम यूज़ करिए, इसकी वजह से पंछी मर रहे हैं। पंछी मरेंगे तो इंसान भी नहीं रहेंगे, because पंछी कीड़े खाते हैं और कीड़े झाड़ झाड़ पौधे ये सब खाते हैं, और पौधे नहीं रहे तो इंसान भी नहीं रहेंगे। He has a logic in that. तो यहाँ वहाँ जाता है, ठोकरे खाता है, मिनिस्टर के पास जाता है, सेलफोन कंपनीज के पास जाता है, उनसे रिक्वेस्ट करता है, बट कोई उसकी नहीं सुनता। एक बूढ़ा आदमी थक के सुसाइड कर जाता है। सो चिट्ठी टू पॉइंट ओ को इंट्रोड्यूस करा जाता है। हाँ, ये वही इविल रोबोट है जो रोबोट वन में था, रेड चिप वाला।
तो मेरे हिसाब से उसे काफ़ी पहले इंट्रोड्यूस कर देना चाहिए था, बट वो मूवी में काफ़ी देरी से आता है। बट चिट्ठी आप जैसा जानते हो वो अपने आप को खुदा मानता है और उसके सामने एक चैलेंज होता है, वो पक्षी राजन। इस मूवी की सबसे बड़ी खासियत है इसकी थ्री डी इफेक्ट। इस मूवी को थ्री डी में कन्वर्ट नहीं किया गया, इसे थ्री डी स्टाइल में ही शूट किया गया है। और मेरे हिसाब से आपके लिए पैसा वसूल तब होगा जब आपको एक क्लाइमैक्स देखने मिले। सो, अगर मैं इस मूवी को समअप करने की कोशिश करूँ तो मेरे लिए काफ़ी यूनिक एक्सपीरियंस था और मुझे पता है कि ऑडियंस के लिए भी ये काफ़ी यूनिक एक्सपीरियंस होगा। सो, मेरा कहना है कि आप जाइए, टू पॉइंट ओ को देखिए, परखिए और फिर बाद में मुझे बताइए कि आपको ये मूवी कैसे लगी। मेरे हिसाब से मैं इस मूवी को दूंगा थ्री ईगल्स। पेंगुइन है यार। <laughs> So this is Imran Ismail saying bye bye. मैं लौटूंगा अगले हफ्ते एक नया review लेके और आपकी हेल्प करने के लिए कि आपको ये मूवी देखनी चाहिए या नहीं देखनी चाहिए। Till then bye bye, see ya.